नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को बताऊंगा khanjan pakshi से अदृश्य होने की शक्ति कैसे पाएं, अर्थात गायब होने की शक्ति कैसे प्राप्त करें। जी हाँ दोस्तों, यह एक ऐसा रहस्यमयी पक्षी है जिसकी सहायता से आप लोग गायब हो सकते हो। कहने का मतलब है अदृश्य हो सकते हो, आपको कोई देख नहीं सकता, लेकिन आप हर किसी इंसान को देख सकते हो। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी गायब होने की शक्ति पाना चाहते हो, जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग भी इस रहस्यमय ज्ञान के बारे में जानना चाहते हो तो मेरी वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि वीडियो को जब तक आप पूरा सही से नहीं देखेंगे आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, मैं अपने चैनल के माध्यम से कई तरह की जानकारी लेकर के आता हूं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करता है, किंतु मैं आपको आज khanjan pakshi से गायब होने का एक ऐसा जादुई फॉर्मूला बताने जा रहा हूं जिसको अगर आप लोगों ने कर लिया या प्राप्त कर लिया तो दोस्तों आप निश्चित ही अदृश्य हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यह जो मैं प्रयोग बताने जा रहा हूं यह प्रयोग तांत्रिक ग्रंथ से बताने जा रहा हूं। और दोस्तों यह जो पक्षी है ना, जिस पक्षी के बारे में मैं बता रहा हूं, यह कोई साधारण पक्षी नहीं है, यह एक रहस्यमय पक्षी है। वैसे तो मैंने khanjan pakshi के ऊपर कई वीडियो बना रखी है, लेकिन दोस्तों जो khanjan pakshi होता है ना, अपने आप में अलौकिक होता है और इसे रहस्यमय शक्तियों का स्वामी माना जाता है। जी हाँ, लेकिन दोस्तों बहुत कम लोग हैं जो इस पक्षी के रहस्य को जानते हैं और इस पक्षी को आम पक्षी समझने का भूल कर बैठते हैं। दोस्तों ये जो khanjan pakshi होता है दिखने में बहुत ही आपको थोड़ा अजीब लगता होगा, लेकिन मित्रों यह पक्षी अपने अंदर रहस्यमयी शक्तियों को समेटे हुए है। दोस्तों जो आप यह khanjan pakshi देख रहे हैं वीडियो में, यह khanjan pakshi ऐसा पक्षी होता है जिसके सर में एक जादुई शिखा निकलती है। और दोस्तों जब इस पक्षी के सर में यह जादुई शिखा निकलती है तो दोस्तों यह पक्षी अदृश्य हो जाता है, अर्थात गायब हो जाता है और दिखाई नहीं देता। तो दोस्तों इसी पक्षी से हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अदृश्य होने की अर्थात गायब होने की सुपर पावर प्राप्त कर सकते हैं, अर्थात गायब होने की सुपर शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, इसलिए दोस्तों आपसे मैं बार-बार कह रहा हूं ताकि आपको समझने में कोई गलती ना हो। दोस्तों khanjan pakshi को आपको सबसे पहले खोजना है। अगर आपको अदृश्य होने की शक्ति प्राप्त करनी है तो सबसे पहले आपको khanjan pakshi खोजना है। जी हाँ, लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए। और दोस्तों ऐसी ही दिव्य रहस्यमय जानकारी पाने के लिए हमारे वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि आपको अदृश्य शक्ति प्राप्त करने के लिए सबसे पहले खंजन पक्षी को खोजना होगा। और दोस्तों, अगर आपने इस खंजन पक्षी को खोज लिया तो आप निश्चित ही अदृश्य होने की शक्ति पा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इस खंजन पक्षी के सर में एक जादुई शिखा निकलती है, या फिर चोटी कह लीजिए इसकी। दोस्तों इस खंजन पक्षी के सर में एक जादुई शिखा निकलती है और दोस्तों जैसे ही इस पक्षी के सर में जादुई शिखा निकलती है तब दोस्तों ये पक्षी अदृश्य हो जाता है। और जैसे ही इस पक्षी की जादुई शिखा कुछ समय के बाद झड़ जाती है या गिर जाती है, तब दोस्तों ये पक्षी दोबारा से दिखाई देने लग जाता है। तो दोस्तों आपको इस पक्षी से जो शक्ति प्राप्त करनी है अपने आप में अद्भुत है, तो वह कौन सा उपाय है उसको मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिए। दोस्तों बहुत सारे लोग जो हैं जो अदृश्य होने की शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं, किंतु वो लोग विफल हो जाते हैं क्योंकि उनके पास सही जानकारी नहीं होती। लेकिन जो आज मैं उपाय बता रहा हूं वास्तव में बहुत अद्भुत उपाय है। तो दोस्तों खंजन पक्षी से गायब होने की शक्ति पाने के लिए आपको खंजन पक्षी खोजना है। जी हाँ दोस्तों, सारा का सारा खेल इस जादुई शिखा का है जो इस खंजन पक्षी के सर में उगती है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले खंजन पक्षी को खोजना है। और दोस्तों ये खंजन पक्षी आपको मिलेगा कब? मित्रों ये खंजन पक्षी आपको मिलेगा फरवरी और मार्च में। जी हाँ दोस्तों, फरवरी और मार्च में मिलता है, लेकिन आपको यह पक्षी अप्रैल में भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन जो इसका जो सही समय है वो है फरवरी और मार्च। जी हाँ दोस्तों, फरवरी और मार्च, और लास्ट है इसका अप्रैल। ठीक है दोस्तों, और इस समय यह खंजन पक्षी देखा जा सकता है। khanjan pakshi के ऊपर अनेकों रहस्यमय जानकारी जो मैं लाता रहूंगा समय समय पर। मित्रों यह जो खंजन पक्षी है ना, इतना शक्तिशाली है कि मैं आपसे क्या बताऊं। तो दोस्तों जो मैंने आपको बताया है फरवरी से लेकर मार्च तक और मार्च से अप्रैल के बीच में दोस्तों यह खंजन पक्षी आपको खोजना है। आपको वीडियो में दिख रहा होगा। वैसे तो खंजन पक्षी की कई प्रजाति हैं, लेकिन इनमें इनमें से कौन सी प्रजाति है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों इससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि खंजन पक्षी से आप अदृश्य होने की शक्ति कैसे प्राप्त कर सकते हैं, उस जादुई शिखा को कैसे पा सकते हैं। तो दोस्तों आपको खंजन पक्षी को पहले पहचानना है कि कैसा दिखता है, ठीक है, और कौन से क्षेत्र में यह पक्षी देखा जाता है या पाया जाता है, तो आपको जाना है और आपको जोड़े के रूप में इस पक्षी को पकड़ना है। किसके रूप में? जोड़े के रूप में। जहां से आपको पकड़ना है वो पक्षी, जब आप पकड़ेंगे इस पक्षी को तो बड़े ही हिसाब से पकड़िएगा और इसे जोड़े के रूप में पकड़िएगा। अगर आप एक अकेला पक्षी लेकर के आएंगे, पालेंगे, तो दोस्तों कोई फायदा नहीं है, यह पक्षी मर जाएगा और आपको पाप लगेगा। तो ऐसा ना करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पक्षी को जोड़े के रूप में पालना है, ठीक है। और इस पक्षी को चोट नहीं पहुंचाना है, नहीं आपको ऊर्जा यानी कि जादुई शक्ति नहीं मिलेगी गायब होने की, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि खंजन पक्षी को, जी हाँ दोस्तों, आपको खंजन पक्षी को जोड़े के रूप में खोज करके प्राप्त करना है और इसे घर में ला करके एक पिंजरा बनाना है। किसका? इन पक्षी का। कम से कम दोस्तों आपको इसका पिंजरा बनाना है कम से कम जो है समझ लो दो से ढाई फीट का पिंजरा, और उसको इतना बढ़िया से बनाइए ताकि इन पक्षियों को, कहने का अर्थ है दोस्तों, इन पक्षियों को उस पिंजरे में बोरियत ना महसूस हो, यानी कि उन्हें उस पक्षी में बेकार ना लगे, यानी कि उन पक्षियों को इस पिंजरे में, जो आप पिंजरा उसके लिए बनवाएंगे दो से तीन फीट या ढाई फीट का, उस पिंजरे में इनको मतलब अजीब सा नहीं लगना चाहिए। और, और उसी में ही दाना पानी रख दीजिए, ठीक है। और दोस्तों इस पक्षी का मूल आहार क्या होता है? वैसे तो दोस्तों ये जंगली फल भी खाता है, छोटे-छोटे कीड़े भी खा लेता है, लेकिन दोस्तों आपको इसको क्या डालना है, बाजरा डाल दो, बाजरा बहुत खाता है ये। बाजरा हो गया, जुंडी हो गया, चावल हो गया, ठीक है, हरा गेहूं हो गया, ये आप इसको डाल दीजिए जब आप खंजन पक्षी को लाएंगे जोड़े के रूप में। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसको जो पालना है, ठीक है, कितने महीने तक, कम से कम दोस्तों छः महीना से लेकर के आपको इसको लगभग लगभग दोस्तों जो है छः महीना से लेकर के दस महीना के कार में पालना है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि छः महीना से दस महीने के कार्यकाल में आपको इसको पालना है, यानी कि लगातार आपको दस महीना से लेकर के, जी हाँ दोस्तों, दस महीना तक पालना है, यानी कि छः महीना से लेकर के दस महीना तक इसको पालना है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुनते जाइएगा और आखिरी देखिएगा तभी समझ में आएगा। और दोस्तों जब जैसे जैसे समय बीतेगा ना, वैसे तो छः महीने में ही सब कुछ पता चल जाता है, लेकिन कई बार क्या होता है कि इन पक्षियों के सर से शिखा लेट निकलती है, तो इस मारे मैं बोलता हूँ कि कम से कम इस समय को थोड़ा बढ़ा दीजिए और आवश्यकता पड़े तो और भी थोड़ा बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो आप देखेंगे दोस्तों कि जैसे ही छः महीना होगा, छः महीना या सात आठ महीना बीतेगा, ठीक है, तो दोस्तों जो खंजन पक्षी आपने पाला है ना, वो पिंजरे से गायब हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सोचोगे कि ये पक्षी कहीं भाग तो नहीं गया, लेकिन वो, वो पक्षी पिंजरे में होगा, है ना हैरानी वाली दोस्तों बात, वो पक्षी उसी पिंजरे में होगा। लेकिन, लेकिन दोस्तों आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ना ही आपको पिंजरा खोलना है, ठीक है। आप देखोगे कि उस, उस पिंजरे में जो पक्षी है ना दोस्तों, वो अदृश्य हो जाएगा, आपको दिखाई नहीं देगा और आपको लगेगा कि ये पक्षी उड़ गया कहीं से निकल के, लेकिन दोस्तों वो पक्षी उसी पिंजरे में होगा, लेकिन निकल नहीं पाएगा। बस उसका जो शरीर है ना दोस्तों, वो गायब हो गया, अदृश्य हो गया है, है बट उसी जगह, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि पिंजरे का जो छोटा सा जो द्वार होता है ना, पिंजरे के छोटे से द्वार से आपको हाथ डाल करके जहां, जहां से उस पक्षी की आवाज आ रही है, थोड़ा पिंजरे को हिलाइएगा पर वो, वो पक्षी आपको दिखाई नहीं देगा। जहां से आवाज आ रही है ना, उस पक्षी की, उस पक्षी की आवाज की तरफ हाथ फैलाकर देखिए, वो पक्षी आपके पकड़ में आ जाएगा और दोस्तों पर दिखाई नहीं देगा। और आपको उसके सर में धीरे से हाथ लेकर के जाना है, जहां उसके सर में शिखा है उस शिखा को आपको बड़े ही प्यार से सावधानी के साथ क्या करना है, उखाड़ लेना है या फिर किसी कैंची से काट लेना है। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इसके बाद क्या देखेंगे आप, क्या देखेंगे कि वो पक्षी फिर से आपको दिखाई देने लग जाएगा। और फिर दोस्तों आपको क्या करना है कि उस, उस खंजर पक्षी की शिखा को ला करके, जी हाँ दोस्तों, उस खंजन पक्षी की शिखा को आपको पकड़ के रखना है, छोड़ना नहीं है। और आपके पास एक चांदी की तावीज होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, शुद्ध चांदी की तावीज होनी चाहिए और उसमें काला डोरा या फिर सफ़ेद डोरा पूरा होना चाहिए। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि उस चांदी की तावीज में तुरंत उसको डाल लेना, पैक कर लेना, नहीं तो वो जो, जो खंजन पक्षी का जो शिखा है जादुई वो गायब हो जाएगा या फिर खो जाएगा आपसे। ठीक है, तो उसको तुरंत चांदी की तावीज में भर करके गले में धारण कर लीजिए। और इसके बाद दोस्तों आप कहीं पर भी जा रहे हैं, कोई भी काम आ जाए, अगर आपको इसका प्रयोग करना है किसी भी काम के लिए, तो आपको तावीज को मुंह में रखना है, आप अदृश्य हो जाओगे, गायब हो जाओगे। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा एक चीज़ मेरी, कि जैसे ही आप गायब हो जाओगे आप हर किसी को देख लोगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग जो है, आप लोग को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। जी हाँ, जैसे आप लोग गायब हो, आप गायब हो गए उस ताबीज का प्रयोग करके, और जैसे ही आप रोड पर घूमोगे ना, आप सोचो कि आपको बस या गाड़ी कोई कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएगी, तो आपकी एक गलत सोच होगी। वो केवल और केवल जो जादुई ताबीज है ना, वो जादुई जो शिखा है, वो केवल और केवल आपको गायब करती है, लेकिन आपकी जान नहीं बचा सकती। कैसे? अगर आप उस ताबीज को पहन करके किसी गाड़ी के सामने जाओगे, सोचोगे तो ये गाड़ी कुछ आपका बिगाड़ नहीं पाएगी, तो दोस्तों इससे आपका नुकसान होगा। क्यों? क्योंकि वो गाड़ी फिर आपके ऊपर चढ़ जाएगी और जिससे आपकी हालत बहुत ही घातक सिद्ध होगी, यानी कि आपकी जान के लिए खतरा पैदा होगा। तो इसलिए ध्यान रखिएगा कि कभी भी हो इस जादुई शक्ति का प्रयोग अपनी बुद्धि के हिसाब से करिएगा, ठीक है। और यह, यह तावीज, जी हाँ दोस्तों, यह जो जादुई तावीज आपने बनाई है शिखा से, खंजर पक्षी की शिखा से, इसको आप मुंह में रखते ही गायब हो जाओगे, आपको कोई नहीं देख पाएगा, आप कहीं भी जा सकते हो, आ जा सकते हो। ये एक ऐसा जादुई, जादुई शिखा है जिसके प्रयोग से आप कहीं पर भी आसानी से गायब होकर के आ जा सकते हो और कहीं पर भी आप जो है किसी भी मुसीबत से बच सकते हो। मान लो आपको मान लो आप एक ऐसी मुसीबत में फंसे हो जहां पर जो है आपके पीछे कोई कोई गुंडा पड़ गया है, कोई बदमाश पड़ गया है या कोई भी बंदा पड़ा है आपके पीछे, तो दोस्तों आपको इस जादुई ताबीज को मुंह में रखना है और आप अदृश्य हो जाओगे, वो आपको देख ही नहीं पाएगा, बट आप देख पाओगे और आप आसानी से अपना बचाव कर पाओगे और अपने हिसाब से आप प्रयोग कर पाओगे। इसके बाद इसके बाद मित्रों आप जैसे ही उस जादुई ताबीज को मुंह से बाहर निकालोगे आप दोबारा से दिखाई देने लग जाओगे। जी हाँ, जैसे ही उस, उस वो जो जादुई ताबीज आपने मुंह में डाली है चांदी की, जैसे ही उसको मुंह से बाहर निकालोगे तो दोस्तों आप दोबारा से दिखाई देने लग जाओगे। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, जब तक आपके पास ये जादुई ताबीज रहेगी ना, इससे तो अदृश्य शक्ति मिलेगी ही मिलेगी आपको, लेकिन इससे एक बड़ा फायदा और होगा, आपकी आयु लंबी होगी। जी हाँ दोस्तों, आप, आप जो है 400 साल से, जी हाँ दोस्तों 400 साल से लेकर के 1000 साल तक जीवित रह सकते हो। है ना हैरान, है ना हैरान कर देने वाली बात। तो दोस्तों ये थी कुछ एकदम ऐतिहासिक एवं रहस्यमय जानकारी जो आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा। दोस्तों ये जो मैंने आपको जानकारी दी है ना दोस्तों, बहुत अद्भुत जानकारी है और मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियो बना रखी है। तो दोस्तों क्योंकि अभी मार्च का महीना चल रहा है तो अभी आराम से आपके पास जो है मित्रों कम से कम 12 से 13 दिन है कि आप जो है इस khanjan pakshi को ढूंढ सकते हो। और हाँ, मार्च में भी मिल सकता है, लेकिन आ, मार्च में, मार्च का ही समय चल रहा है, मार्च में ही मिलेगा आपको, लेकिन आपको अप्रैल में भी मिल सकता है। कैसे? अप्रैल में आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि ये आसानी से नहीं मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि तब तक इनकी जो शिखा है वो निकल आती है, फिर ये पक्षी दोबारा से गायब हो जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये अप्रैल में कम मिलते हैं लेकिन मार्च में ज़्यादा मिलते हैं। तो अभी समय है कि आप खोज सकते हैं और लास्ट इसका जो समय होता है वो अप्रैल है। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी पसंद आई होगी मित्रों। अगर कोई त्रुटि हो गई हो मुझसे तो क्षमा करें और ऐसी ही रहस्यमय जानकारी पाने के लिए आप सभी हमसे जुड़े रहें। धन्यवाद।